Good morning students, myself Pradeep sir. Today we present the general knowledge of class 4 lesson 5 Wild Heritage. बच्चों, हम लोग Class-4 के जनरल नॉलेज में Lesson-5 आज पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है विल्ड, इसको हम लोग पढ़ते हैं विल्ड नहीं वाइल्ड, Wild Heritage. क्या है इसका नाम? Wild Heritage. ठीक है बच्चों, तो आज हम लोग Wild Heritage नामक लेसन को पढ़ने जा रहे हैं। हेरिटेज का मतलब होता है संरक्षित भूभाग, जहाँ पर कोई भी किसी भी तरीके के निर्माण के आवागमन की सीमित मात्रा में अनुमति होती है। संरक्षित भूभाग होता है वो। India is a home of several fabulous wildlife sanctuaries and national park. Bharat जो है बहुत सारे जीवों, अद्भुत जीवों के निवास स्थान हैं। उन्हें यहाँ पर सेंचुरीज के माध्यम से और नेशनल पार्क के माध्यम से संरक्षित करके रखा गया है। Which makes its nature lover paradise. जो प्रकृति के जो प्रेमी होते हैं, प्राकृतिक सौंदर्य के जो लवर होते हैं, उनके लिए किसी स्वर्ग से कम नहीं होता है। Tourist from all across the globe come to India to take a look at its rich wildlife and natural vegetation. पूरे संसार के जो पर्यटक होते हैं, जिन्हें प्रकृति से प्रेम होता है, वे इंडिया आकर के एक बार इस जंगली जीवन और प्राकृतिक विविधता का दर्शन करके लुत्फ़ उठाना पसंद करते हैं। तो बच्चों, हम लोग आज इस लेसन में अपने भारत में पाए जाने वाले इन्हीं विविधतापूर्ण जीवों और उनके संरक्षित जगहों के बारे में जानेंगे। Given below are some wildlife sanctuaries. नीचे जो है कुछ वाइल्ड लाइफ जंगली जीवन से संबंधित उनके प्राकृतिक निवास स्थान दिए गए हैं। Write the names of states in which they are located. आपको उन स्थानों को पहचानने हैं जहां पर ये सेंचुरीज या नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित हैं। तो let's start. हमारा पहला जो है वह है carb-, Corbett national park. Corbett national park जो है यह शेरों के लिए, सॉरी बाघों के लिए, टाइगर्स, टाइगर के लिए संरक्षित है यह जगह। यह जिम कार्बेट के नाम पर इसका नाम रखा गया है, Corbett national park.
यह राष्ट्रीय उद्यान जहाँ मुख्य रूप से बाघ पाए जाते हैं, बाघों को संरक्षित किया जाता है, यह वर्तमान में उत्तराखंड नामक राज्य में है। उत्तराखंड में एक जिला है जिसका नाम है नैनीताल। नैनीताल जिला में कार्बेट नेशनल पार्क है। ठीक है बच्चों। Kanha national park. Kanha national park में हम हरिणों को, मृग मृग को हम लोग जो है सो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर संरक्षित रखते हैं। कान्हा नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है कान्हा नेशनल पार्क? मध्य प्रदेश में है। मांडला और बालाघाट नामक जो जिला है उन दोनों जिलाओं में यह सेंचुरीज फैली हुई है, नेशनल पार्क फैला हुआ है। Sundarban wildlife sanctuary. Sundarban wildlife sanctuary ऐसे विश्व में अपने बाघों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघों के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे यहाँ बहुत सारे जीव जीव जाति मिलती है, लेकिन मुख्य रूप से यह बाघों के लिए प्रसिद्ध है। यह सुंदरबन नामक जगह में पाया जाता है, जो भारत के पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश में स्थित है। बांग्लादेश में भी स्थित है यह। पेरियार सेंचुरी। पेरियार सेंचुरी अपने विश्व प्रसिद्ध हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए प्रसिद्ध है? हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। तो यह सेंचुरी केरला में है। कहाँ पर है? केरला नामक स्टेट में है, राज्य में है। केरला के इकुडी और पथनमथिट्टा जिला में यह सेंचुरी अवस्थित है। लोग टूरिस्ट जो है वहाँ पर इन हाथियों से मिलने देखने के लिए वहाँ पर जाते हैं। Gir national park. Gir national park जो है अपने शेरों के लिए, लायंस के लिए प्रसिद्ध है। यह भारत के गुजरात नामक राज्य में स्थित है और गुजरात के जूनागढ़ और अमरेली जिला में यह नेशनल पार्क जो है यह अवस्थित है। Kaziranga national park. Kaziranga national park अपने एक सींग वाले गैंडा के लिए, राइनोसोरस के लिए प्रसिद्ध है। वर्तमान में राइनोसोरस की ब्रीडिंग पटना जू में भी, संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में भी किया जाता है। बच्चों, जब कभी चिड़ियाघर घूमने आप गए होंगे तो वहाँ पर आप लोगों ने गैंडों को, राइनोसोरस को देखा होगा। ऐसे काजीरंगा नेशनल पार्क जो है यह असम राज्य में है। किस राज्य में है? असम राज्य में है। यह मुख्य रूप से असम राज्य के गोलाघाट और नया गांव नामक जिलों में फैला हुआ है।
Black buck national park, black buck national park अपने काले मृग के लिए, ब्लैक बक के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। ये ब्लैक बक नेशनल पार्क भी गुजरात राज्य के भावनगर जिला में स्थित है। यहाँ पर सारे देश और विदेश के सारे के सारे पर्यटक, प्रकृति प्रेमी इन कृष्ण मृगों को देखने के लिए आते हैं। यह गुजरात राज्य के भावनगर जिला में स्थित है। नयार सेंचुरी, नयार सेंचुरी जो है अपने एलिगेटर्स के लिए, अपने एलिगेटर्स के लिए, मगरमच्छों के लिए जाना जाता है। पटना जू में भी एलिगेटर्स ब्रीडिंग सेंटर खोला गया है, जहां बहुत सारे एलिगेटर्स आज हैं, जहां से हर दूसरे दूसरे राज्यों में भी इन्हें भेजा जा रहा है। ये नयार सेंचुरी जहां पर एलिगेटर्स के लिए यह सेंचुरी बनाई गई है, यह केरला राज्य के तिरुवनंतपुरम जिला में, तिरुवनंतपुरम जिला में स्थित है। स्टूडेंट्स, एक रोचक फैक्ट्स और भी है। Do you know Corbett National Park is India's first national park where tigers are protected. 1970 में ही बाघों को बचाने के लिए भारत में जब प्लान बनाया गया तो सबसे पहले 1970 ईस्वी में भारत का पहला नेशनल पार्क बनाया गया जिम कॉर्बेट के नाम पर। जैसा कि मैंने पहले ही बताया, इसका नाम कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया। तो ये भारत का एक पहला नेशनल पार्क है। तो बच्चों, ये रोचक जानकारियाँ Wild Heritage के बारे में आपको कैसी लगी? यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, कृष्णा विद्यास्थली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे कि नया नया वीडियो जैसे मैं बनाता जाऊं आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन मिलता जाए। तो अगले लेसन के वीडियो तक के लिए बच्चों, good bye, have a nice day.